नमस्कार मित्रों, मैं Lalit Dhanawat आप सबके समक्ष प्रस्तुत हूँ भारतीय इतिहास की क्लासेस के साथ। मेरा प्रयास है कि SSC, NDA, CDS, teachers grade, RAS, IAS के जो विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित मेरी क्लासेज हो सकें। आज जिस इतिहास विषय की हम लोग बात कर रहे हैं, हम लोग मेरी मेरी पहली इस क्लास के अंदर, पहले इस वीडियो क्लास के अंदर हम लोग इतिहास के एक बेसिक को लेकर के चलेंगे। पहले हम ये देखेंगे इतिहास क्या है, इतिहास के स्रोत क्या हैं, इतिहास की गणना किस प्रकार, इतिहास की तिथि क्रम गणना किस प्रकार से है, मानव संस्कृति जो विकसित हुई है वो किस प्रकार से हुई है, उस पर चर्चा हमारी ये रहेगी। तो हम स्टार्ट करते हैं। मित्रों, बात हमारे सामने यह आती है लेकर के कि इतिहास क्या है। बात पहले यहाँ से हमारी स्टार्ट होती है। इतिहास जो शब्द है उस शब्द का प्रयोग सबसे पहले कब हुआ, इतिहास की स्थिति कैसी रही, इतिहास ने हमें किन किन घटनाओं से अवगत कराया, उसी पर डिस्कस पहले पहले वीडियो के अंदर रहेगा। आगे फिर हम लोग बातें करेंगे। हम स्टार्ट करते हैं। एक शब्द जैसा आप देख रहे हैं वो हिस्टोरिया। हिस्टोरिया शब्द, हिस्टोरिया यूनानी या ग्रीक भाषा का शब्द है, जो कि हिस्ट्री शब्द की जो उत्पत्ति हुई है वो इस यूनानी और ग्रीक भाषा के शब्द हिस्टोरिया से हुई है। हिस्ट्री जो हम बोलते हैं, हिस्ट्री का अर्थ होता है अन्वेषणों से प्राप्त ज्ञान, या हम कह सकते हैं नॉलेज एक्वायर्ड बाय इन्वेस्टिगेशन। जो इन्वेस्टिगेशन से हमें नॉलेज प्राप्त होती है उसे हम बोलते हैं इतिहास। एक ब्रिटिश इतिहासकार हुए हैं जिनका नाम है एडवर्ड हेलेट कार। उन्होंने बुक लिखी है जिसका नाम है what is history. उनके अनुसार इतिहास जो है, history is a unending unending dialogue between past and present. यानी कि हम कह सकते हैं कि इतिहास जो है अतीत और वर्तमान के बीच एक अनंत संवाद है। जनरली ये कहा जाता है कि इतिहास जो होता है, सामान्यतः हम लोग बोल सकते हैं कि इतिहास मानव के अतीत का अध्ययन या उसकी कहानी है जो कि लिखित दस्तावेजों के अंदर वर्णित होता है। लेके इतिहास को लेके, इतिहास शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग किया, जो प्रयोग करने वाले थे वो एक यूनान के रहने वाले रहे हैं, जिन्हें हम हेरोडोट्स के नाम से जानते हैं। वो यूनानी थे और एक प्रथम इतिहासकार थे। इतिहासकार के साथ साथ वो भूगोलवेत्ता भी रहे हैं। इन्होंने एक बुक लिखी है अपनी, जिसे हम बोलते हैं हिस्टोरिया। हिस्टोरिया नाम से उसको हम जानते हैं। हिस्ट्री शब्द का प्रथम प्रयोग वो जो किया गया था वो यूनान के इतिहासकार हेरोडोट्स के द्वारा ही किया गया था। यूनान के इतिहासकार को जो हेरोडोट्स हैं उन्हें हम फादर ऑफ हिस्ट्री या ये कहा जा सकता है कि इतिहास का पिता, इतिहास का जनक, या कह सकते हैं विश्व इतिहास का जनक। एक ही बात को एग्जामिनर कई प्रकार के प्रश्नों में पूछता है। कुल मिला के बात यही होती है लेके कि फादर ऑफ हिस्ट्री कौन है। तो फादर ऑफ हिस्ट्री जो हैं या विश्व इतिहास के जो पिता रहे हैं वो रहे हैं यूनान निवासी हेरोडोट्स। हेरोडोट्स को फादर ऑफ हिस्ट्री जो कहने वाले विद्वान हैं वो हैं सिसरो। सिसरो जो रहे हैं वो रोमन दार्शनिक रहे हैं। तो इन्होंने क्या है कि इनको कहा है history of father of history. Herodotus ने इतिहास में इतिहास लेखन का जो आधार बनाया वो एक पेलोपोनेसियन युद्ध हुआ था, जो कि 431 ईसा पूर्व से 404 ईसा पूर्व के मध्य हुआ था, जो कि स्पार्टा और एथेंस के बीच था। इसमें जीत एथेंस की हुई थी। इसका जो विशेष स्थान था वो था अनातोलिया, सिसिलिया के अंदर इसका युद्ध वो माना जाता है। ये जो युद्ध है जिसको पेलोपोनेसियन युद्ध के नाम से जाना जाता है, ये इतिहास के मुख्य रूप से आधार रहा और इसे बना करके इतिहास को लिखा गया था। लेके आगे हम देखते हैं कि भारतीय जो इतिहास है, यह भारत का जो इतिहास लिखा गया, यहाँ कुछ विद्वानों में कहीं ना कहीं थोड़ा-थोड़ा मतभेद है, लेकिन जो ज़्यादातर विद्वान मानते हैं, जो माना जाता है वो माना जाता है इतिहास, भारतीय इतिहास का पिता वेद व्यास को। वेद व्यास जो कि सर्वविदित हैं, हम जानते हैं इनके द्वारा लिखा हुआ एक ग्रंथ है वो है महाभारत, जिसे विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कहा जाता है। इस महाभारत के अंदर सामान्य सी बात है, जो लगभग आप सभी जानते हैं, कौरव और पांडवों के बीच जो युद्ध हुआ था उस युद्ध का वर्णन इस महाभारत, महाभारत ग्रंथ के अंदर है। इसका रचनाक्रम जो माना जाता है वो 400 ईसा पूर्व या 400 बीसी माना जाता है, क्योंकि संकलन के दौरान ये पता लगा है कि इससे पूर्व के कोई भी संकलन हमें नहीं मिलते हैं, इसलिए चार सौ बीस, सॉरी, चार सौ ईसा जो पूर्व रहा है वो इसका टाइम माना जाता है। हालांकि इसका विकास आगे तक चलता रहा है, वो हम आगे चर्चा करेंगे इसका विकास किस प्रकार से रहा था। महाभारत का जो युद्ध हुआ था वो हरियाणा के अंदर हुआ, जो कैथल डिस्ट्रिक्ट है वहाँ एक सरहदा गांव पड़ता है, वहाँ पर माना जाता है। लेकिन इसका जो ग्रंथ की जो भाषा है वो है संस्कृत। एक क्वेश्चन RAILWAY के एग्जाम में पहले आया था कि महाभारत को जो लिपिबद्ध करने वाले थे वो कौन थे, तो वहाँ बात की जाती लिपिबद्ध में बात आती है गणेश जी की।
महाभारत जो ग्रंथ रहा है मित्रों, ये इसका जो विकास क्रम है, अब मैं आपको उसके बारे में चर्चा उसकी कर रहा हूँ। इसके हम आप देख रहे हैं जैसे कि चार चरणों में रहा है। सबसे पहले स्थिति जो इसके श्लोक रहे हैं, अट्ठासी सौ, आठ हज़ार आठ सौ श्लोक, उस समय महाभारत को जय के नाम से जाना जाता था, जिसकी रचना वेद व्यास के द्वारा की गई थी। इसके व्याख्याकर्ता जो थे वो युधिष्ठिर थे। आगे इसका विकास हुआ, इसमें चौबीस हजार श्लोक आए, तब इसका नाम जो हुआ जैसे जय भारत पड़ा। इसके लेखक जो आगे रहे थे वो शुक्राचार्य रहे थे, परीक्षित जो थे वो इसके व्याख्याकर्ता माने जाते हैं। तीसरी स्टेज पे चौबीस हजार श्लोक से बाद में उपखंड इसमें जोड़े गए, जिसे भारतीय इतिहास इसका नाम पड़ा। वैशंपायन इसके लेखक रहे और व्याख्याकर्ता इसके जन्मेजय माने गए। जब एक लाख श्लोक इसके अंदर हुए तब इस महाकाव्य का नाम महाभारत पड़ा, जिसके लेखक जो माने जाते लोमहर्ष माने जाते हैं। लोमहर्ष और उग्र श्रवा इनको माना गया और इसके व्याख्याकर्ता जो रहे वो रहे थे शौनक रहे थे। इस प्रकार महाभारत जो है उस महाभारत की विकास की यात्रा हमारे सामने आती है और एक विश्व का एक बड़ा महाकाव्य महाभारत हमारे रहता है। इस महाभारत में थोड़ी चर्चा इसके दौरान हम महाभारत पे करते हैं, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूं जो एग्जाम के अंदर आते हैं और एग्जाम में पूरा इसके ऊपर ध्यान रखता है। इस महाभारत में कुल अट्ठारह पर्व हैं। इन अट्ठारह पर्वों में सबसे बड़ा जो पर्व वो शांति पर्व कहलाता है। शांति पर्व के नाम से उसको जाना जाता है। इसी में छठा जो पर्व जो कि भी जो कि भीष्म पर्व है, इसमें एक बहुत धार्मिक ग्रंथ जो हमारा गीता मानी जाती है, वो कहते हैं कि भीष्म पर्व जो छठा पर्व है उस पर्व का ही हिस्सा रहा है वो गीता है। गीता के अंदर कर्म, ज्ञान और भक्ति, इन तीनों का संगम, तीन योगों का संगम माना गया है। लेकिन इसमें गीता का बेस जो रहा है हम जानते हैं, निष्काम कर्म को ज़्यादा बात गीता के अंदर ही कही गई है। निष्काम कर्म का ये कि कर्म के अंदर कर्म फल का त्याग होता है, कर्म का त्याग नहीं होता, कर्म फल का त्याग होता है। इसमें कर्म जो है गीता के अंदर जो है कर्म की प्रधानता बताई गई है और भक्ति को मोक्ष का मार्ग गीता के अंदर बताया गया है। ये क्वेश्चन ज़्यादातर जो होते हैं वो सेकंड ग्रेड का जब एग्ज़ाम होता है तो वहाँ एक फिलॉसफी सब्जेक्ट होता है, वहाँ निष्काम कर्म ऑफ गीता एक टॉपिक है, वहाँ पर ज़्यादातर वो निकल कर के आता है, जो कि सेकंड ग्रेड जो टीचर्स की तैयारी करने वाले जो विद्यार्थी हैं उनके लिए काफ़ी लाभदायक रहेगा। हमारे भगवान विष्णु के जो अवतारवाद या दस अवतार जो हुए हैं उनका अवतारवाद हम लोग कहते हैं। तो अवतारवाद का जो उल्लेख होता है वो सबसे पहला जो उल्लेख हुआ वो गीता के अंदर ही माना गया है। इस महाकाव्य गीता का समय के अनुसार धीरे धीरे क्या धीरे धीरे अनुवाद अलग अलग भाषाओं में होता रहा। यहाँ पर दो मुख्य भाषाओं की बात मैं आपसे कर रहा हूँ। सबसे पहले तमिल अनुवाद इसका हुआ था जिसे पेरनदेवनार के द्वारा किया गया था। उन्होंने इसका अनुवाद भारतम के नाम से हुआ।
पेरिंदनाव ने जब इसका अनुवाद किया तो वो ग्रंथ वो महाभारत जो है वो भारतम के नाम से उसको जाना गया था। मुगल काल के अंदर जब सम्राट अकबर का काल आता है उस समय इसका फारसी में अनुवाद होता है और उसके अनुवादक होते हैं अब्दुल कादिर बदायूनी, जिन्हें हम शॉर्ट रूप में ज़्यादातर बदायूनी के नाम से हम जानते हैं। महाभारत का अनुवाद जो किया था जिसने रमजनामा के नाम से किया था और इसकी जो प्रस्तावना जो लिखी थी वो अबुल फजल के द्वारा लिखी गई थी। ये महाभारत के बाद जो स्थिति, ये कंप्लीट रूप से भारत के इतिहास के बारे में चर्चा हमारी रही। हम जब इतिहास पढ़ते हैं तो तीन स्तरों पर हम उसको पढ़ते हैं, विश्व इतिहास के लिए, भारत के इतिहास के लिए और राजस्थान के इतिहास के लिए। जब राजस्थान के इतिहास की बात यहाँ पर है तो चूँकि हम भारतीय इतिहास की बात कर रहे हैं, लेकिन फिर राजस्थान के इतिहास चूँकि हम आगामी जो हमारे वीडियो होंगे उनके अंदर हम देखेंगे, लेकिन फिर राजस्थान का जो इतिहास है उसके भी जनक के बारे में, उसके पिता के बारे में हम लोग बात करते हैं। तो राजस्थान के इतिहास के पिता की जो संज्ञा जो दी जाती है वो दी जाती है कर्नल जेम्स टोड को, क्योंकि राजस्थान के इतिहास को जो संग्रहित किया, जो लिखा गया था वो कर्नल जेम्स टोड के द्वारा लिखा गया था। कर्नल जेम्स टोड के बारे में कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक्स मैं आपको बता रहा हूँ जो एग्जाम से संबंध रिलेटेड हैं। कर्नल जेम्स टोड जो रहे हैं, इनका जन्म जो है स्कॉटलैंड के अंदर हुआ था 20 मार्च सत्रह सौ बयासी को। इनकी मृत्यु जो होती है वो इंग्लैंड में होती है 18 नवंबर 1835 को। 1817-18 के अंदर कर्नल जेम्स टोड को पश्चिमी राजपूत राज्यों का पॉलिटिकल एजेंट बनाया गया था। ये उदयपुर रहे। राजस्थान के अंदर लगभग पाँच वर्षों तक इनका काल रहा, राजस्थान में यहाँ रहे और राजस्थान के का जो इतिहास है, राजस्थान की जो अर्थव्यवस्था है या राजस्थान की जो संस्कृति है उससे ये परिचित हुए और इन्होंने उसको संग्रह करने का प्रयास किया। कर्नल जेम्स टोड के द्वारा अठारह सौ उनतीस में एक ग्रंथ लिखा गया और वो ग्रंथ इंग्लैंड में लिखा गया था जिसका नाम रहा है Annals and Antiquities of Rajasthan, जिसे दूसरे नाम से हम लोग Central and Western Rajput States of India के नाम से हम जानते हैं। एक विशेष बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि कर्नल जेम्स टोड जब यहाँ से गए तो उन्होंने चित्तौड़गढ़ में एक झील है मानसरोवर झील, वहाँ से एक शिलालेख, और वो शिलालेख मानमोरी शिलालेख के नाम से जाना जाता है, उसे अपने साथ ले गए थे। उस शिलालेख की खास बात यह है कि उसमें समुद्र मंथन का उल्लेख है। उसमें समुद्र मंथन उल्लेख के बाद क्या, जब वो लेकर गए तो उसे चूंकि उसे ले जा नहीं पाए और उन्होंने उसको समुद्र में फेंक दिया था। सीधा सीधा प्रश्न हमारे यहाँ पर यह होता है कि समुद्र में फेंका गया शिलालेख कौन सा है या मानमोरी शिलालेख कहाँ पर स्थित रहा था, ठीक है, तो या कर्नल जेम्स टोड किस शिलालेख को अपने साथ इंग्लैंड ले गए। तो आपको ये ध्यान रखना है कि वो मानमोरी शिलालेख की बात हमें करनी है लेके। विश्व इतिहास का पिता भारत के इतिहास के पिता और आपके राजस्थान इतिहास के पिता, इन तीनों की चर्चा के बाद एक विशेष बात स्थिति यह होती है कि विद्यार्थी यहाँ पर जो देखता है, अभी हम लोग जो बात कर रहे थे बीसी को लेके बात होती है या एडी को लेके बात होती है, इतिहास के विद्यार्थियों में मेरे पढ़ाने के दौरान ये रहा है, काफ़ी विद्यार्थियों को पता नहीं होता, वो पूछते हैं कि सर ये बीसी क्या है, ये एडी क्या है, <clears throat> या इसके सन उल्टे क्यों चल रहे हैं, सीधे क्यों हो रहे हैं। मैं यहाँ पर इस बात को, इतिहास का जो तिथिक्रम है इसको आपको बहुत साधारण एक साधारण शब्दों में बताने का प्रयास करूँगा, जो कि हर विद्यार्थी की समझ में इस बात को आ जाएगा। सीधी बात है, इतिहास जो लिखा जाता है, जो इतिहास का संकलन आधुनिक रूप में कर रहे हैं वो आज के इतिहासकार कर रहे हैं, और आज से पहले जो इतिहास का संकलन हुआ और इतिहास की जो यात्रा हम देखते हैं लाखों वर्षों की रही है, उस इतिहास को एक क्रम देने के लिए एक प्रयास किया गया और उसमें जो आधार बनाया गया था वो ध्यान रखिए ईसा मसीह के जन्म को आधार बनाया गया। यहाँ बात हमारी ये होती है कि इतिहास का जो प्रारंभ माना जाता है वो ईसा की किस घटना से माना जाता है, जन्म से या मृत्यु से, उपदेश से या मौत से। तो आप ये ध्यान रखिए, ईसा मसीह का जो जन्म है वो इतिहास के प्रारंभ का आधार रहा है। अब यहाँ सीधे और उल्टे सन की बात मैं आपको यहाँ कर रहा हूँ। देखिए, ईसा पूर्व जिसे हम लोग यहाँ हिंदी में देखते हैं ईसा पूर्व लिखा जाता है और एक ईस्वी शब्द लिखा जाता है। इंग्लिश में इसे हम लोग बीसी कहते हैं। बीसी का फुल फॉर्म होता है बिफोर क्राइस्ट, यानी कि ईसा के जन्म से पूर्व। और एडी का होता है एन्ना डोमिनी, यानी कि ईसा के जन्म के बाद। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, बीसी बिफोर क्राइस्ट, ईसा के जन्म से पूर्व। उसके बाद एडी का अर्थ होता है एना डोमिनी, it means ये हुआ जन्म के बाद। ईसा के जन्म का जो आधार रखा गया वो रखा गया था एक ईस्वी। एक ईस्वी का आधार मान करके बात यहाँ रखी गई। अब यहाँ देखा यह जाता है लेकर के हम एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक, एक फर्स्ट चैप्टर की हम बात करते हैं, जैसे सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता जिसका नॉर्मली टाइम लिया जाता है वो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व लिया जाता है। अब यहाँ ये देखा जा रहा है कि जो 2500 यानी 2500 ईसा पूर्व है वो सन ज़्यादा है और जो 1750 है वो कम है। विद्यार्थी कंफ्यूज हो जाते हैं लेके कि सर जो समय कम है वो बाद का है और जो ज़्यादा है वो पहले का है, इसे बात की जाए। यहाँ सिंपल हम लोग बात कर रहे हैं, ईसा मसीह का जब जन्म हुआ तो उनके जन्म से कितने साल पहले, ढाई हजार साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता विकसित अवस्था में थी।
फिर दोबारा रिपीट करते हैं, ईसा मसीह का जो जन्म हुआ तो उनके जन्म से ढाई हजार साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता का विकास हुआ। सिंधु घाटी सभ्यता विकसित अवस्था में थी। लेकिन जब ईसा मसीह का जन्म हुआ तो उनके जन्म से 1750 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता का विनाश हो गया। अब ये बात ऑटोमेटिक है, ये क्या होगा कि सन कम होगा, ये कम होता जाएगा, वो 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 पर आ जाएगा और उसके बाद ये सन सीधा चलने लगेगा। यानी कि अब जो घटना होगी हमारी वो क्या होगी, वो ईसा के जन्म के बाद की होगी। तो वहाँ सन हमारे सीधे होने लग जाते हैं। तो इतिहास को एक तिथि क्रम देने के, इतिहास के तिथि क्रम, तिथि को एक सही क्रम देने के लिए एक व्यवस्था की गई और ये व्यवस्था है हमारे इसमें ईसा पूर्व को लेके इस कैलेंडर का यहाँ इस्तेमाल हुआ। आज ये देखा जा रहा है वर्तमान में कि ज़्यादातर देशों के अंदर, विश्व के काफ़ी देशों में बीसी को आज बीसीई के रूप में प्रयोग हो रहा है। बीसीई का अर्थ होता है बिफोर कॉमन एरा, इसका फुल फॉर्म है बिफोर कॉमन एरा। अभी हाल ही सीटेट का एक पेपर लास्ट ईयर जो हुआ था उसके अंदर इसका फुल फॉर्म पूछा गया था और इस सीई का जो अर्थ है वो है कॉमन एरा। ये जो पूरा घटनाक्रम रहा है ये रहा है इतिहास को सही क्रम देने के लिए। अब हमें यहाँ जो चर्चा करनी है वो चर्चा करनी है मानव संस्कृति जो है वो मानव संस्कृति का विकास किस प्रकार हुआ, किस तरीके से हो रहा था। मानव संस्कृति विकास में मैं यहाँ चर्चा कर रहा हूँ, फिर मैं आपको आगे बता सकता हूँ कि एग्जामिनर किस तरह के प्रश्न पूछेगा, उस पर चर्चा हम लोग आगे करेंगे। तो मानव संस्कृति विकास में देखा जाए तो मनुष्य की सबसे पहले जो संस्कृति है वो पाषाण युगीन संस्कृति कहलाती है। पाषाण युग के बाद ताम्रयुगीन संस्कृति आती है। ताम्रयुगीन संस्कृति के बाद कांस्य युगीन संस्कृति थी। कांस्य युगीन संस्कृति विकास होता है, फिर लोह युगीन संस्कृति का होता है। पाषाण युगीन संस्कृति की स्थिति यह है कि मनुष्य उस समय जब पत्थर के औजारों का प्रयोग कर रहा था, उस पत्थर के औजारों को हम लोग यहाँ देखते हैं तीन, दो भाग इसके, एक शल्क, फलक, एक पेबुल। कभी-कभी बात होती है कि शल्क संस्कृति, फलक संस्कृति या पेबुल संस्कृति ये किस काल की घटना है, तो यह है पाषाण युगीन घटना है, पाषाण काल की घटनाएं हैं। शल्क और फलक की स्थिति क्या है, इसके लिए मैं आपको अब यहाँ बता रहा हूँ कि देखिए जब मनुष्य था तो मनुष्य क्या करता था कि पत्थर के औजार बनाया करता था और पत्थर के औजार बनाने के लिए वो एक पत्थर से दूसरे पत्थर से दूसरा पत्थर लेकर उसको तोड़ा करता था। उसके तोड़ने में जो छोटे-छोटे छोटे-छोटे टुकड़े निकला करते थे उन्हें ही हम शल्क या फलक के नाम से उनको हम जानते हैं। जो मूल जो हथियार बना करता था, जो औजार बना करता था, उस औजार को क्रोड के नाम से जाना जाता था। पेबुल जो होता है, पेबुल नदियों में जब पत्थर बह करके जाते हैं तो जो पत्थर होता है उस जो पत्थर वो पानी की रगड़ से, पत्थर जो है वो पानी की रगड़ से उसके जो किनारे हैं वो सपाट हो जाते हैं और एक गोल सा पत्थर बन जाता है, उसे हम पेबुल के नाम से उसको हम जानते हैं। जो यदि हम बाहर तीर्थ स्थानों पर जाते हैं या नदियों में हम देखते हैं तो काफ़ी पत्थर इस प्रकार के मिलते हैं, उनको पेबुल के नाम से उनको जाना जाता है। वो संस्कृति जब मनुष्य जो है पत्थर के औजारों का प्रयोग कर रहा है, उसी टाइम को हम लोग पाषाण युगीन या पाषाणकालीन संस्कृति के नाम से उसको हम जानते हैं। इसके बाद जो विकास आता है संस्कृति का, वो ताम्रयुगीन संस्कृति का आता है। ये प्रश्न हमारा होता है, ये प्रश्न पूछा भी जा चुका है और पूछने की गुंजाइश दोबारा बन भी सकती है कि मनुष्य द्वारा जो प्रयोग किया गया था, सर्वप्रथम जो धातु का प्रयोग हुआ था वो धातु कौन सा है? तो वो धातु तांबा है। क्योंकि संस्कृति जो हमारे पाषाण के बाद वो ताम्रयुगीन संस्कृति आई है, इसलिए पहले पहले प्रयोग की स्थिति इसकी तांबे की बात आती है। मित्रों, आगे जाके तांबा और टिन, इन दोनों को मिला करके जो विकास हुआ वो कांसे का विकास हुआ। इस काल में कांस्ययुगीन संस्कृति आई है हमारी, जो कि सैंधव काल के अंदर जो शिल्पकार थे, जिन शिल्पकारों को कसेरों के नाम से जाना जाता था। आप ये ध्यान रखें खासतौर पे NDA CDS या SSC या RAS के एग्जाम में, मेंस एग्जाम में ये पूछा जा सकता है कसेरो भाई इस पर पचास शब्द लिखिए, इस तरह की बात वहाँ हो सकती है। तो कसेरो जो थे वो शिल्पी थे, वो शिल्पकार थे। तो वो जो कसेरो है वो तांबा और टिन को मिला करके जो विकास किया उन्होंने, वो विकास किया था कांसे का। उसके बाद वैदिक संस्कृति जब हमारे यहाँ पनपती है, उस वैदिक ऋग्वैदिक संस्कृत वैदिक संस्कृत दो भागों में डिवाइड होता है, वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे। तो वैदिक जो संस्कृति है उसमें ऋग्वैदिक और एक उत्तर वैदिक काल होता है। तो उत्तर वैदिक काल के अंदर लोहे की खोज होती है। वो संस्कृति जो कहलाती है वो लोहयुगीन संस्कृति के नाम से उसको जाना जाता है। लोहे की जब खोज हुई तो लोहे की खोज ने जैसे जैसे खोज नई नई खोज होती है तो हम जानते हैं कि इतिहास जो है वो बदलता है। मनुष्य एक बुद्धिजीवी प्राणी है, बुद्धिशाली प्राणी है, वो अपनी बुद्धि के माध्यम से इतिहास को बदलने का बार-बार प्रयास करता है और विकास करता है। और जब विकास होता है तो विकास के साथ विनाश की स्थिति भी बनती है। यहाँ लोहे ने विकास भी किया, लोहे ने विनाश की स्थिति भी हुई। क्या इत, क्या इतिहास बदला, वो कुछ चर्चा मैं यहाँ पर करता हूँ। लोहे का जब विकास हुआ तो लोहे से हथियार बनने लगे। छोटे-छोटे जो जन थे, कुछ बड़े जन थे, तो ताकतवर जो जन थे वो छोटे-छोटे जनों को उन पर आक्रमण करने लगे, उनको, आ, उन पर अधिकार करने लगे और इसी से जनों से महाजनपदों का विकास हुआ, महाजनपदों का निर्माण होने लगा था। इस लोहे ने एक अर्थव्यवस्था में सुधार दिया। यहाँ से पहले जो हल लकड़ी का बना करता था वो लोहे का बनने लगा, लोहे का फाल हुआ तो लोहे का फाल बन के उस लकड़ी के हल में लगा और कृषि का विकास हुआ। ऐसा कहते हैं कि चार से चौबीस बैल तक जोते जाने का उल्लेख हुआ है कांठक संहिता के अंदर। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, कांठक संहिता में चार से चौबीस बैल तक जोड़े जाने वाले एक विशाल हल का उल्लेख हुआ है, जो कि इस बात को सिद्ध करता है कि इस समय कृषि बहुत बड़े स्तर पर चल रही थी। तो ये मानव संस्कृति का जो विकास रहा, आपको ये ध्यान रखना है कि इसका एक क्रम है। एग्जाम में हमसे ज़्यादातर इसका क्रम पूछा जा सकता है, फिर क्या रहा, तो आप ये ध्यान रखिए, पहले पाषाण संस्कृति, पाषाण के बाद ताम्र संस्कृति, ताम्र के बाद कांस्य युगीन संस्कृति और उसके बाद लोह युगीन संस्कृति का विकास यहाँ पर हुआ था। शल्क या फलक संस्कृति या पेबुल संस्कृति का जो विकास है वो पाषाण युग का विकास है। मनुष्य के द्वारा खोजित जो प्रथम धातु है वो तांबा है। कसेरो शिल्पकार रहे हैं, वो शिल्पकार जो सैंधव काल के रहे हैं, जिन्होंने तांबा और टिन इन दोनों को मिलाकर के कांसे का निर्माण किया था। हमारा नेक्स्ट टॉपिक जो आता है, अब हम यहाँ की बात करते हैं, हमारा जो इतिहास है, इस इतिहास में चूंकि जो पूर्ण रूप से जो लिखा गया है इसका विभाजन अलग-अलग भागों में किया गया है और अलग भाग कुल मिला के इसके तीन भाग हुए हैं। प्रश्न हमारा यहाँ से भी बनेगा। मैंने कहा कि हम आपको लगातार प्रश्नों के बारे में बताते जाएंगे कि गुंजाइश कहाँ कहाँ पर हो सकती है ताकि हमारा भार कम हो सके। इतिहास का विभाजन तीन भागों में हुआ है। पहला जिसे हम प्रागैतिहासिक काल के नाम से जानते हैं, इंग्लिश में से प्री हिस्ट्री पीरियड के नाम से जाना जाता है। दूसरा है आदि ऐतिहासिक काल, जिसको प्रोटो हिस्ट्री पीरियड के नाम से जानते हैं, और तीसरा है ऐतिहासिक काल, जिसको हिस्टोरिकल पीरियड के नाम से जाना जाता है। प्रागैतिहासिक काल वो काल आता है जिसका हमें कोई साक्ष्य नहीं मिलता, कोई लिखित साक्ष्य हमारे पास नहीं है किसी प्रकार का, ताकि हम कह सकें कि मनुष्य की, मनुष्य का जीवन किस प्रकार का रहा या मनुष्य की अर्थव्यवस्था कैसी रही या मनुष्य का राजनीतिक इतिहास कैसा रहा। इस प्रकार का कोई साक्ष्य हमारे पास, लिखित साक्ष्य हमारे पास नहीं है। तो वो जो काल कहलाता है वो काल है कौन सा? प्रागैतिहासिक काल कहलाता है। आदि ऐतिहासिक काल की जो घटना रही है वो, वो है कि जिसमें साक्ष्य हमें मिले हैं लेकिन पठनी नहीं रहे, उनको पढ़ा नहीं जा सका है। तीसरा जो है ऐतिहासिक काल, ये वो काल है कि जिसका साक्ष्य है और साक्ष्यों को पढ़ा भी गया है। आदि ऐतिहासिक काल की के अंदर जो घटनाएं ली जाती हैं वो दो सभ्यताएं हमारे यहाँ आती है, एक सिंधु घाटी सभ्यता और एक है वैदिक सभ्यता। ये दो सभ्यताएं जो घटनाएं हैं वो आदि ऐतिहासिक काल की घटनाएं रही हैं।
इसमें हम यहाँ देखना है हमें पहले, अब इनमें इनका भी एक विकास क्रम रहा है। यहाँ ऐतिहासिक काल जो रहा है इसमें इसको तीन भागों में बांट के रखा गया। एक प्राचीन इतिहास जिसे हम एंशिएंट हिस्ट्री के नाम से जानते हैं, एक मेडाइवल हिस्ट्री यानी मध्यकालीन इतिहास रहा है, एक मॉडर्न हिस्ट्री जिसे आधुनिक इतिहास के नाम से जाना जाता है। प्राचीन इतिहास का टाइम 600 से 712 ईस्वी का माना गया है। 712 से 1707 ईस्वी तक मध्यकालीन इतिहास है और 1707 से उन्नीस तक हम लोग जो चर्चा करेंगे वो आधुनिक इतिहास की चर्चा करेंगे। पाषाणकालीन प्रागैतिहासिक काल की जो घटना रही है उसे तीन भागों में डिवाइड करके रखा गया है। यहाँ से बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आपके बनते हैं, उन प्रश्नों पर डिस्कस अभी हम लोग कर रहे हैं। तो जो प्रागैतिहासिक काल है, इस प्रागैतिहासिक काल को तीन भागों में बांटा गया। जो पाषाणकालीन रहा है, इस पाषाण काल के अंदर हम देखते हैं कि तीन भाग हैं, एक पुरा पाषाण काल, एक मध्य पाषाण काल, एक नव पाषाण काल। पूरा पाषाण काल जो रहा है ये प्रारंभ से 8000 ईसा पूर्व तक का जो इतिहास है वो पाषाण, पूरा पाषाण काल का माना जाता है। 8000 से 4000 ईसा पूर्व तक का जो इतिहास है वो मध्य पाषाण काल का माना जाता है और 4000 से 2500, 2500 ईसा पूर्व तक का जो इतिहास है वो नव पाषाण काल का माना जाता है। पूरा पाषाण कालीन जो स्थिति है वो क्या रही है उस पर हम लोग यहाँ चर्चा करते हैं। पूरा पाषाण काल के अंदर मित्रों जो उपकरण रहे हैं, अभी हमने कहा कि पाषाण काल के अंदर जैसे मनुष्य जो था वो औजार बनाया करता था, तो जो उपकरण बनते थे उन्हें हम हैंड एक्स, क्लेवर और स्क्रेपर के नाम से हम जानते हैं। हैंड एक्स एक वो कुल्हाड़ी नुमा बना करता था जिसमें मनुष्य जो है वो इस प्रकार से उसको एक हथियार उसने बनाया था उस पत्थर का, जिसे हाथ से पकड़ के चलाते हैं। आज हम कुल्हाड़ी को देखते हैं, उसमें बाकायदा एक डंडा सा उसमें डाल दिया जाता है लेकर के अंदर, जिससे चोट उस पर ज़्यादा लग सके। लेकिन उस समय मनुष्य में इतनी बुद्धि नहीं थी, तो उसने अपने हाथ से ही एक हथियार जिसको काट सके, ठीक है, तो वो उस प्रकार का बनाया, तो जिसको हैंडेक्स के नाम से उसको जाना जाता है लेकर के। पुरापाषाणकालीन संस्कृति के जो अवशेष हमें मिलते हैं वो सोन नदी घाटी जो सभ्यता है वहाँ मिलते हैं, बेलन नदी घाटी सभ्यता में मिलते हैं, नर्मदा नदी घाटी सभ्यता के मिलते हैं, भीमबेटका गुफा जो कि भोपाल के अंदर है। मित्रों ध्यान रखिए, इस प्रश्न को ज़्यादातर पूछा जाता है, कई बार आर एस प्री के अंदर एक बार पूछा जा चुका है कि भीमबेटका गुफा स्थित है, तो वो मध्य प्रदेश के अंदर है, भोपाल में है। तो वो ये जो है पुरापाषाण कालीन जो स्थल रहे, पुरापाषाण संस्कृति जो है उसका विकास यहाँ पर हुआ है। इस काल का जो मनुष्य था वो मनुष्य निग्रेटो के नाम से जाना जाता था। ये जो है बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो पुरापाषाण कालीन संस्कृति के रहे हैं। दूसरी संस्कृति जो मध्य पाषाण काल के अंदर रहा, इस काल के जो उपकरण थे उन्हें हम माइक्रोलिथ के नाम से उसको हम जानते हैं।
मनुष्य जैसे इसे अभ्यास करता गया आगे, उसके उपकरणों के अंदर कुछ सुंदरता आने लगी, कुछ सुडौलता आने लगी। इस समय के जो उपकरण हैं वो सूक्ष्म बनने लगे, उनकी जो धार है कुछ ज़्यादा तेज होने लगी, इसलिए उन उपकरणों को माइक्रोलिथ के नाम से उनको जाना गया था। इस मध्य पाषाण कालीन जो स्थल रहे हैं, जो सभ्यता पनपी है, जिसका महत्वपूर्ण स्थल हमें आदमगढ़ में मिलता है, जो कि मध्य प्रदेश के अंदर स्थित है। हमारे राजस्थान के अंदर जो मध्य पाषाण काल का जो स्थल है महत्वपूर्ण, वो है बागोर सभ्यता या बागोर, जो कि भीलवाड़ा के अंदर है, जहाँ से पशुपालन का जो प्राचीनतम प्रमाण साक्ष्य मिलता है वो हमें बागोर से मिलता है। आप इसे विशेष तौर पे ध्यान रखना है कि पशुपालन का प्राचीनतम जो साक्ष्य है वो कहाँ से मिला, वो बागोर से है। मानव अस्थि, मानव जो अस्थि रही है, उस मानव अस्थि को जो पहला प्रमाण हमें मिलता है वो उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ से सरायनहार स्थान और महदहा पर मिलता है। यह मध्य पाषाण काल की स्थिति रही है। इसका तीसरा काल जो रहा वो नवपाषाण काल के अंदर रहा। नवपाषाण काल में यहाँ जो सबसे पहला पहला उपकरण जो खोजा गया था वो लेन में सूर्य द्वारा खोजा गया था 1860 ईस्वी में, जो कि टॉन्स नदी घाटी में खोजा गया था, जिसे उत्तर प्रदेश के क्षेत्र में माना जाता है। यहाँ इस नवपाषाण काल में जैसे कहा कि हथियारों का विकास होने लगा तो मनुष्य जो है कृषि करने लगा था। तो कृषि का जो पहला पहला साक्ष्य मिला वो पहला साक्ष्य मिला था मेहरगढ़ बलूचिस्तान से। यहाँ हिरण सिंह के जो उपकरण मिले सभ्यता में वो चिरांद बिहार से मिले थे। कोलिडवा इलाहाबाद से चावल का प्राचीनतम साक्ष्य जो मिलता है वो कोलिडवा इलाहाबाद से मिलता है। यहाँ मित्रों एक बड़ी क्रांति जो यहाँ पर आती है वो कुंभकारी का विकास होता है। तो कुंभकारी का जो पहला साक्ष्य मिला था वो नवपाषाण काल के अंदर मिला था। आप ये ध्यान रखें, इस प्रश्न को खासतौर पर आपको ध्यान रखना है कि इंपॉर्टेंट है कि कुंभकारी का विकास या कुंभकारी का प्रथम साक्ष्य जो मिलता है वो कौन से काल के अंदर मिलता है, तो वो मिलता है नवपाषाण काल के अंदर। ये घटनाक्रम है हमारा। अभी जो हमने विकास बात की ये तीन को लेकर के, अभी हम लोग जो आ, सिंधु घाटी सभ्यता और वैदिक सभ्यता के बारे में जो हमारे जो नेक्स्ट वीडियो होंगे उसमें हम एकदम डिस्क्राइब तरीके से चर्चा करेंगे। कोशिश हमारी ये रहेगी कि मैं कोशिश ये करूँगा कि स्टूडेंट्स को ऐसा रहे कि वो यूट्यूब चैनल पर ही देख करके अपनी क्लास को पूरा कर सके। एक हमारा पूरा प्रयास ये रहेगा। लेकिन तो वैदिक सभ्यता और सिंधु घाटी सभ्यताएं जो रही इन सभ्यताओं की डिटेल से चर्चा हम लोग आगे करेंगे और आगे के इतिहास को वहाँ पर हम लोग देखेंगे।
इतिहास के नेक्स्ट टॉपिक पर जो हमें चर्चा करनी है वो इसके साक्ष्यों पर हमें बात करनी है। इतिहास जो लिखा जाता है वो हम जानते हैं कि साक्ष्यों के आधार पर लिखा जाता है। साक्ष्यों यानी कि स्रोत, इतिहास को जानने के सोर्सेज कौन-कौन से हैं, उन तम, उन तमाम स्रोत को दो भागों में हम यहाँ बांटते हैं। एक स्रोत जो पुरातात्विक स्रोत हैं, एक स्रोत जो साहित्यिक स्रोत हैं। इस वीडियो क्लास के अंदर हम लोग मुख्य मुख्य चर्चाएं यहाँ पर करेंगे जिन्हें ज़्यादातर एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है। आपको अपने जो नोट्स बनाने हैं वो आप यहीं से बना लें और उन्हें बार-बार रिपीट करें, क्योंकि, क्योंकि बार-बार क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाता है। सिर्फ एक ट्रेंड चेंज होता है, पूछने का जो तरीका है एग्जामिनर का वो चेंज होता है, वो आप आगे क्लास में देखेंगे। पूरा वीडियो आप देखें, उसमें आगे आप देखेंगे कि आपको सरप्राइज टेस्ट रहेगा और उसमें हम देखेंगे, उसमें क्वेश्चंस भी हम लोग आपसे पूछेंगे कि उसमें आपने क्या-क्या पढ़ा, किस तरह सीखा, वो आगे हम देखते हैं। तो यहाँ इतिहास के स्रोत के अंदर जो देखा गया वो पुरातात्विक और साहित्यिक स्रोत रहे। पहले मैं चर्चा जो कर रहा हूँ वो पुरातात्विक स्रोत के बारे में कर रहा हूँ, आर्कियोलॉजी के बारे में हम लोग चर्चा यहाँ कर रहे हैं। पुरातत्व जो है, इस पुरातत्व का जो विकास जो प्रारंभ किया गया वो यूरोपियंस के द्वारा किया गया। 1734 ईस्वी में, इस समय तक हमारे यहाँ ब्रिटिश काल की स्थितियाँ बन जाती है। बंगाल के अंदर सर विलियम जॉन्स के द्वारा एक संस्था स्थापित की गई जिसका नाम है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल। आप ये ध्यान रखिए, ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब की गई? 1734 में की गई। कहाँ की गई? बंगाल में की गई। इस संस्था की स्थापना का जो उद्देश्य था वो प्राचीन वस्तुओं का जो अध्ययन करना है वो इसका उद्देश्य रखा गया था। पुरातत्व, पुरातत्व से संबंधित जो वस्तुएं हैं उनका अध्ययन करने के लिए इसकी स्थापना की गई थी। हमारे एक विद्वान हुए, उनका नाम है जेम्स प्रिंसेप। लिपियों के लिए बात जो की जाती है, जेम्स प्रिंसेप ने जो हमारे यहाँ शिलालेख रहे हैं उन शिलालेखों पर जो लिपि लिखी गई थी उसमें सबसे पहले जिसे पढ़ा था, जो प्रमाणिक तौर पे कहा जाता है जेम्स प्रिंसेप का नाम आता है। इन्होंने 1837 में, 1837 में मौर्यकालीन एक शिलालेख को पढ़ा था जिसकी जो लिपि थी वो लिपि ब्राह्मी लिपि थी और वो शिलालेख दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख था जिसे इनके द्वारा पढ़ा गया था। दिल्ली टोपरा स्तंभ लेख को जेम्स प्रिंसेप ने सबसे पहले पढ़ा था और वो था 1837 के अंदर, जिसकी लिपि थी वो थी ब्राह्मी। मौर्यकालीन जो शिलालेख रहे हैं वो चार भाषाओं में रहे हैं, ब्राह्मी, खरोष्टी, ग्रीक और अरेमाई। इनमें सबसे ज़्यादा जो शिलालेख मिले हैं वो मिले हैं ब्राह्मी लिपि के अंदर मिलते हैं। वो चर्चा हम लोग जो मौर्य वंश जब हम लोग पढ़ेंगे या मौर्य काल को हम पढ़ रहे होंगे तब उस पर हम लोग ज़्यादा बात करेंगे। सर्वाधिक सहयोग यहाँ जो किया गया था, जो जनरल सर कनिंघम थे, उन्होंने इस ओर हमारा सबसे ज़्यादा सहयोग किया था। लॉर्ड कर्जन जब यहाँ वायसराय बने तो लॉर्ड कर्जन ने यहाँ governor general, sorry governor general थे लॉर्ड कर्जन, तो लॉर्ड कर्जन ने पुरातत्व विभाग की स्थापना की। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपको ये ध्यान रखना है कि पुरातत्व विभाग की स्थापना किस गवर्नर जनरल के द्वारा की गई, तो उनका नाम है लॉर्ड कर्जन। जॉन मार्शल जो एक बड़े इतिहासकार रहे हैं, उन्होंने सिंधु घाटी सभ्यता पर एक ग्रंथ लिखा था। इस प्रकार पुरातत्व का के क्षेत्र में जो विकास हुआ वो ज़्यादातर प्रारंभ जो हुआ वो यूरोपियंस के द्वारा हुआ, अंग्रेजों के द्वारा उस समय किया गया था। इसके बाद जो दूसरा पुरातात्विक जो स्रोत आता है, सबसे महत्वपूर्ण स्रोत, वो होता है शिलालेख। शिलालेख, ये ध्यान रखिए कि आप इतिहास की दृष्टि से, इतिहास की खोज की दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण वस्तु होती है शिलालेख। हालांकि इतिहास के अंदर जो हम देखते हैं, इतिहास के में जानकारी शिलालेखों के अतिरिक्त हमें ग्रंथों से भी मिलती है, हमें धार्मिक ग्रंथों से मिलती है, राजनीतिक ग्रंथों से मिलती है, सामाजिक ग्रंथों से मिलती है, कई प्रकार के ग्रंथों से मिलती है, लेकिन ताम्रपत्रों से भी हमें मिलती है। लेकिन यहाँ जो विशेष बात शिलालेखों की देखी जाती है, तो आप ये ध्यान रखिए, शिलालेख की जो मुख्य मुख्य विशेषताएं हैं उनमें सबसे मुख्य विशेषता जो रही है वो शिलालेखों की यह होती है कि दीर्घ अवधि तक सुरक्षित होते हैं। ये दीर्घ अवधि तक जो माने जाते हैं, ये सुरक्षित माने जाते हैं। लेकिन ये उनकी मुख्य विशेषता है, जिसे आर एस प्री के एग्जाम में पूछा गया था शिलालेखों की मुख्य विशेषता क्या है, तो दीर्घ अवधि सुरक्षित होना। क्योंकि हम लोग एक मुहावरे में बात भी करते हैं कई बार कि मेरी जबान ऐसी जैसे पत्थर पे लकीर, तो it means ये है कि वो मिट नहीं सकती, यानी वो व्यक्ति वचन का पक्का है, इसलिए शिलालेखों की बात यहाँ पर की गई। शिलालेख जो हैं वो धातु पत्थरों पर भी अंकित यहाँ मिले हैं। इन शिलालेखों की विशेषता में जिनका दीर्घ सुरक्षित होना, तत्कालीन जो लेखन शैली है उसकी जानकारी भी जो हमें मिलती है वो शिलालेखों से मिलती है। शिलालेख कई प्रकार के शिलालेख यहाँ पर होते हैं, उनमें मैं कुछ प्रकारों की बात कर रहा हूं, जैसे व्यापारिक शिलालेख, धार्मिक शिलालेख, मायावी शिलालेख, आदेशात्मक शिलालेख, प्रशासनिक शिलालेख, मन्नत शिलालेख, प्रशंसात्मक शिलालेख, उपहार संबंधी शिलालेख। इन तमाम शिलालेखों में यहाँ जो मायावी जैसे शिलालेख हैं उनमें जैसे मंत्रों की चर्चा की गई है, जिसमें मंत्रों की चर्चा की गई है वो शिलालेख वो कहलाते हैं मायावी शिलालेख यहाँ पर कहलाते हैं। यहाँ जो प्रशंसात्मक शिलालेख होते हैं इन्हें राजनीतिक दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण माना गया है, क्योंकि इन शिलालेखों के अंदर शासकों की प्रशंसा लिखी जाती है, जिसके एक सबसे बड़ा महत्वपूर्ण प्रमाण जो हमें मिलता है प्रयाग प्रशस्ति, उसकी चर्चा भी हम लोग करेंगे। उपहार संबंधी शिलालेख जो हैं इन शिलालेखों में हमें सबसे ज़्यादा मिले हैं।
राजनीतिक दृष्टि से जो महत्वपूर्ण, जो प्रशंसात्मक जिन शिलालेखों हम बात कर रहे थे, जिसमें मैंने कहा कि सबसे महत्वपूर्ण जो शिलालेख होता है वो होता है प्रयाग प्रशस्ति, जिसे इलाहाबाद प्रशस्ति के नाम से भी हम जानते हैं, क्योंकि इलाहाबाद में ये स्थित है। ये प्रयाग प्रशस्ति की जो बात है, इसमें जो महत्वपूर्ण कुछ चर्चा मैं आपको कर रहा हूं, इस प्रयाग प्रशस्ति में गुप्त वंश का एक शासक रहा है समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त की विजयों का जो वर्णन है वो वर्णन इस प्रयाग प्रशस्ति में मिलता है। समुद्रगुप्त का संधि विग्रहिक रहा है, हम उसे लेखक भी वो था, इसका नाम था हरिसेन। उस हरिसेन ने चर्चा जो जिसका लेखक भी रहा है, उस हरिसेन ने इस प्रयाग प्रशस्ति पर, प्रशस्ति का अर्थ होता है प्रशंसा, उसमें समुद्रगुप्त की प्रशंसा इसने लिखी है। लेकिन मित्रों ध्यान रखिए, ये जो स्तंभ लेख है, ये सॉरी प्रशस्ति जो है, ये प्रशस्ति मूल रूप से मौर्य काल की है। जब गुप्त काल आया है उस समय हरिसेन के द्वारा इस पर, इस स्तंभ लेख पर जो रखा गया वो प्रशंसा लिखी गई समुद्रगुप्त की। इस पर मुगल काल तक हम जाते हैं तो मुगल काल के अंदर एक मुगल शासक जहांगीर और एक नवरत्न रहे हैं जिनका नाम है बीरबल। इन दोनों के नाम भी जो मिलते हैं वो प्रयाग प्रशस्ति के अंदर उल्लेखित हमें मिले हैं। एक ताम्रपत्र जो इन शिलालेखों में देखते हैं, कुशीनगर जो उत्तर प्रदेश के अंदर है वहां से मिला है। उस ताम्रपत्र के अंदर तेरह पंक्ति में बुद्ध के उदान सुत का उल्लेख हमें जो मिलता है इस कुशीनगर ताम्रपत्र के, के अंदर मिलता है। इसके बाद पुरातात्विक स्रोतों में जो हमें नेक्स्ट चर्चा हमें करनी है, शिलालेखों की चर्चा हमारी हो गई है, पुरातत्व को लेकर बात हो गई है। हम जो बात अब हम चर्चा करते हैं मुद्राओं की। मुद्राओं का जो अध्ययन है वो मुद्रा शास्त्र कहलाता है। इसे मुद्रा विज्ञान को हम लोग अंग्रेजी में न्यूमेनिस्टिक के नाम से हम लोग जानते हैं। ये क्वेश्चन आर एस प्री के अंदर भी पूछा गया है कि मुद्राओं का अध्ययन कहलाता है, वो क्या कहलाता है, वो न्यूमेनिस्टिक्स के नाम से उसको जाना जाता है। लेकिन मुद्राओं से हमें शासकों के बारे में बहुत सी जानकारी उनकी मिलती है, उनकी अर्थव्यवस्था के बारे में विशेष रूप से जानकारी मुद्राओं से मिलती है। जैसे किसी शासक के स्वर्ण सिक्के विशुद्ध रूप से चल रहे हैं, शुद्ध सोने के सिक्के चल रहे हैं, तो इसका अर्थ होता है कि उसके शासनकाल में अर्थव्यवस्था काफ़ी अच्छी है। यदि उसके धातुओं में किसी प्रकार की मिलावट आने लगती है तो इससे सिद्ध होता है कि उस शासक के आर्थिक स्थिति में गिरावट आ रही है। लेकिन तो भारत में जो प्राचीनतम सिक्के चले उन्हें हम आहत पंचमार सिक्कों के नाम से हम जानते हैं। उनका चलन जो था पाँच ईसा पूर्व में उनका चलन रहा है। सिक्कों पर कई प्रकार के चिन्ह मिलते थे, जैसे पेड़ हैं, पहाड़ है, धनुष बाण है, मछली है, सांप है, हाथी, अर्धचंद्र, सूर्य, इस प्रकार के चिन्ह काफ़ी मिलते थे और उन चिन्हों से ही उन शासकों के इतिहास पर प्रकाश इतिहासकारों के द्वारा डाला जाता है। भारत में सबसे पहले जो लेख वाले सिक्के, स्वर्ण सिक्के जो थे या सोने के सिक्कों का चलन जो भारत में पहले हुआ वो इंडो ग्रीक शासकों के द्वारा किया गया था। इन्हें हम हिंद यूनानी शासक के नाम से भी हम जानते हैं। सर्वाधिक शुद्ध सोने के जो सिक्के चले हैं वो कुषाण काल के अंदर चले हैं और सर्वाधिक सोने के सिक्के जो चले हैं वो गुप्त काल के अंदर चले हैं। गुप्त काल के अंदर उज्जैन एक बहुत ही महत्वपूर्ण व्यापारिक क्षेत्र माना जाता था। उज्जैन में व्यापार की जो स्थिति थी वो काफ़ी उच्च थी, जिससे सोने के सिक्कों का प्रचलन वहाँ सबसे ज़्यादा था। अब यह मैं दो प्रश्नों की चर्चा कर रहा हूँ जो मुख्य क्वेश्चंस हैं, जहाँ विद्यार्थी ज़्यादातर उन्हें पढ़ने की जल्दी में वो उनका सही अर्थ उसका निकाल नहीं पाता। पहला प्रश्न जैसे होता है कि सर्वाधिक सोने के सिक्कों का प्रचलन किस काल में हुआ? सर्वाधिक सोने के सिक्कों का प्रचलन किस काल में हुआ? तो उसका आंसर होगा कुषाण काल। एक क्वेश्चन होता है कि सोने के सर्वाधिक सिक्कों का चलन किस काल में था? तो उसका आंसर होगा गुप्त काल। आरंभिक जो सिक्के हमारे थे वो रजत सिक्के थे, ये चांदी के सिक्के जो थे। यहाँ भारत में सातवाहन शासक हुए, उन सातवाहन शासकों के द्वारा शीशे के सिक्कों का चलन प्रारंभ किया गया था। चमड़े के सिक्के भी हमारे भारत के अंदर चले और चमड़े के सिक्के जो चले थे वो हुमायूं के शासनकाल में चले थे। हुमायूं मुगल वंश का शासक था, उसके शासनकाल में निजाम सिक्का भिस्ती के द्वारा चलाया गया था। जो चमड़े के सिक्के चले वो निजाम सिक्का भिस्ती ने चलाए थे। निजाम सिक्का भिस्ती को ढाई दिन के बादशाह के नाम से भी जाना जाता है। रुपया नामक सिक्का जो चला वो शेरशाह सूरी के द्वारा चलाया गया और कलदार का जो चलन हुआ वो ब्रिटिश काल के अंदर हुआ। इस प्रकार संक्षिप्त और महत्वपूर्ण रूप से हम लोगों ने जो नज़र डाली है, जो चर्चा की है, वो सिक्कों पर चर्चा की है। ये स-, ये हमारे साक्ष्य जो इतिहास के स्रोत रहे हैं वो पुरातात्विक स्रोत रहे हैं। अब हम कुछ साहित्यिक स्रोत, जो दूसरा भाग है इतिहास के स्रोत का, हम उन पर चर्चा करते हैं। यहाँ हम भारत में आने वाले जो, अ, विभिन्न देशों से, हमारे यहाँ विदेशों से जो लेखक आए उन पर हम लोग यहाँ चर्चा करेंगे। तमाम साहित्य पर चर्चा किया जाना इस वीडियो क्लास में नामुमकिन है, लेकिन जो महत्वपूर्ण शासक, महत्वपूर्ण हमारे यात्री रहे हैं उन पर चर्चा जरूर हम लोग करेंगे और वो किन किन शासकों के शासनकाल के अंदर आए, ज़्यादातर क्वेश्चन इनके अंदर से पूछा जाता है। पहला जो शासक, पहला जो हम लेखक देख रहे हैं उसका नाम है सुमाचीन। सुमाचीन जो कि चीनी इतिहास का जन्मदाता माना जाता है, जो चीन का प्रथम इतिहासकार था।
जिसका काल प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व का माना गया है। दूसरा जो रहा है हमारे यहाँ, जो भारत आया, उसका नाम है फाहियान। फाहियान तीन सौ निन्यानवे ईसा पूर्व ईस्वी में भारत आया था और 414 ईस्वी तक वो भारत रहा था। तीन सौ निन्यानवे से 414, इसका अर्थ ये हुआ कि वो कुल 15 वर्ष तक भारत के अंदर रहा था। इसने अपनी रचना भारत की दशा का, अपनी रचना में भारत की दशा का वर्णन किया है। ये प्रथम चीनी यात्री था जो चंद्रगुप्त विक्रमादित्य, जो गुप्तकालीन जो शासक था, उसके समय उसने भारत की यात्रा की थी और बौद्ध ग्रंथों का अध्ययन इसने यहाँ पर रह करके किया था। एक नेक्स्ट जो था शुंग युन पर हम लोग चर्चा करते हैं, जो 512-13 ईस्वी के अंदर उसका काल रहा है। इसने बंगाल व बिहार की जो तत्कालीन जो आर्थिक और धार्मिक स्थितियों को जो वर्णन किया वो इसने किया। एक जो नेक्स्ट है वो कॉस्मांस के नाम से जाना जाता है, जो कि 535 से सैंतालीस तक इसका टाइम रहा है। इसकी जो मुख्य जो रचना रही है वो क्रिश्चियन टोपोग्राफी के नाम से उसे जाना जाता है। इसने भारत और श्रीलंका के मध्य जो व्यापारिक संबंध है उन व्यापारिक संबंधों का वर्णन इस ग्रंथ के अंदर किया है। एक बड़ा ही फेमस जो हमारे यात्री रहे जिसे हेनसांग के नाम से हम जानते हैं, जो कि छह सौ उनतीस से छह सौ तैंतालीस ईस्वी के इनका काल है। इन्हें यात्रियों को सम्राट की संज्ञा दी जाती है। किन्हीं किताबों के अंदर यात्रियों में राजकुमार भी इनको कहा गया है। इसकी जो मुख्य रचना है वो सी यू की के नाम से जाना जाता है, जो कि पाश्चात्य सेसार लेख से इसका अर्थ है। यह जो हिंसांग है, यह हिंसांग सम्राट हर्षवर्धन के काल में भारत आया था। इसने नालंदा जो विश्वविद्यालय है वहां रहकर के अध्ययन भी किया था और हर्षवर्धन के दरबार में रहा और हर्ष को इसने एक उपाधि दी थी जिसे शिलादित्य के नाम से इस उपाधि को जाना जाता है। नेक्स्ट जो हम बात कर रहे हैं वो हवली की बात कर रहे हैं, जो कि सातवीं शताब्दी में रहा। इसने हेनसांग की जीवनी इसने लिखी थी और ये जो हवली है ये हेनसांग का प्रसिद्ध मित्र भी था। नेक्स्ट चर्चा हम करते हैं इत्सिंग की। इत्सिंग जिसे 671 से छह सौ पचानवे इसका टाइम रहा है और इसकी रचना जो रही है वो प्रसिद्ध बौद्ध भिक्षुओं की इसने आत्मकथाओं का इसने वर्णन किया। चीनी बौद्ध यात्री था जो नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययनरत भी रहा था और इसके बारे में ये कहा जाता है कि इसने त्रिपिटक जो रहे हैं उनकी 400 के करीब प्रतियां अपने साथ लेकर के गया था। नेक्स्ट मातवेन लिन की हम बात करते हैं, जो कि सातवीं शताब्दी के अंदर रहा और हर्षवर्धन की पूर्वी भारत आक्रमण के अभियान को जो वर्णन है वो मातवेन लिन ने किया है। नेक्स्ट चाऊ जू कुआ, जो 1225 से चौवन इसका टाइम रहा है, ये इसकी रचना चूफान ची के नाम से जानी जाती है। चूफान ची रचना में तेरहवीं शताब्दी के अंदर जो चीनी और अरबी व्यापार जो था, व्यापारिक संबंध जो थे, उन व्यापारिक संबंधों पर जो चर्चा है वो चाऊ जू कुआ ये करता है। ये थे। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं यूनानी लेखकों की, जिन्होंने भारत की यात्रा <clears throat> की यात्रा की थी। <clears throat> सबसे प्रसिद्ध और एक इंपॉर्टेंट जिस यूनानी यात्री की बात की जाती है उसका नाम है मेगस्थनीज। मेगस्थनीज को लेकर के मैं चर्चा आपके सामने रख रहा हूँ। 304 से 299 ईसा पूर्व ये यहाँ पर रहा है। <clears throat> हमारे मौर्य वंश का शासक जिसका नाम है चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य जिसने मौर्य वंश की स्थापना की थी, उसके शासनकाल में मेगस्थनीज भारत आया था। मेगस्थनीज मूल रूप से यूनान का रहने वाला था, यूनानी था। सेल्यूकस निकेटर, सेल्यूकस निकेटर जो कि सिकंदर का सेनापति था, सिकंदर की मृत्यु के बाद उसका साम्राज्य जो आया वो सेल्यूकस निकेटर के पास आया। तो सेल्यूकस निकेटर ने भारत पर आक्रमण किया था। 305 ईसा पूर्व के लगभग उसने आक्रमण किया और सेल्यूकस निकेटर चंद्रगुप्त मौर्य का जब युद्ध हुआ था तो सेल्यूकस निकेटर उसमें हारा था, जिसमें सेल्यूकस निकेटर ने चंद्रगुप्त मौर्य से संधियां की थी, तीन संधियां वो हुई थी और उसमें तीसरी संधि में मेगस्थनीज होता है जो कि एक फिलोसफर होता है, एक दार्शनिक होता है, वो यहाँ भारत आता है और इसने प्रसिद्ध रचना इंडिका की रचना यहाँ पर इसने की थी। इंडिका में जो लिखा गया है कुछ, उसे कुछ इतिहासकार अशुद्ध मानते हैं, कहते हैं कि इतिहास वो सही नहीं लिखा है, क्योंकि वास्तविकता है भी, क्योंकि भारत जैसे विशाल देश का जो एक बृहत इतिहास रहा है उसको भारत को पाँच साल में समझना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसलिए क्या है कि कुछ रचनाएं ऐसी रही हैं जिसमें काफ़ी अशुद्ध मानी गई, उसमें एक रचना इंडिका को भी रचना जो अशुद्ध माना गया है वो हमारी जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे उस पर चर्चा हम लोग आगे करेंगे। नेक्स्ट टॉलमी। टॉलमी की एक पुस्तक ज्योग्राफी जो कि 150 ईस्वी के आसपास इसको रचा गया, इसमें भूगोल, ज्योग्राफी और भूगोल की और वाणिज्य की जानकारी हमें देती है। स्ट्रेबो, स्ट्रेबो जो है, स्ट्रेबो ने मेगस्थनीज के विवरण को काल्पनिक इसने माना एक रहा। नेक्स्ट आते रोमन लेखक। रोमन लेखक जिसमें प्लिनी का नाम सबसे महत्वपूर्ण रूप से आता है और ये पूछा जाता है कि प्लिनी रहा है तो प्लिनी रोमन रहा है। इसने नेचुरल हिस्टोरी का भारत और इटली के बीच होने वाले व्यापारिक संबंधों की जानकारी इसके पुस्तक हमें देती है। मुस्लिम जो अरब, मुस्लिम अरबी लेखक, उनके वर्णन पर हम लोग यहाँ चर्चा करते हैं कुछ मुख्य रूप से, जिसमें पहली जो हम बात कर रहे हैं वो इब्ने खुर्दादब जो रहा है, जो कि आठ सौ चौंसठ ईस्वी के करीब इसका टाइम रहा है। इसकी बहुत प्रसिद्ध रचना है जिसे किताबुल मसालिक बल ममालिक के नाम से इसको जाना जाता है। इसमें नौवीं शताब्दी के समय के राजनीति, नौवीं शताब्दी में हमारा भारत की राजनीतिक, हमारे सामाजिक, हमारे यहाँ का संचार मार्ग किस प्रकार के थे, उन और संचार मार्ग के माध्यम से जो राज्य जुड़े हुए थे उनका वर्णन जो है प्रस्तुत करता है।
सुलेमान जो भी नवी शताब्दी में रहा, इसकी रचना जो रही है वो सिलसिला उत्तर तवारीख के नाम से इसे जाना जाता है। इसने राजपूत राज्यों का वर्णन किया और बंगाल में हमारे यहाँ जो एक मखमल जो हुआ करता है उसके बारे में इसने कहा है कि जो भारत का मखमल है वो इतना अच्छी क्वालिटी का रहता है कि उसका पूरा का पूरा थान जो है वो अंगूठी के छेद से निकाला जा सकता है, लेकिन उसको वो गुजर सकता है। ये बात सुलेमान ने कही है और इसको लेके चर्चा हमारे ब्रिटिश काल में जब अंग्रेज़ यहाँ पर हमारे आए थे तो उनकी नज़र इस पर विशेष रूप से थी, जिसकी चर्चा मैं पूरे विस्तार से आगे हम लोग जो नेक्स्ट वीडियो आएंगे उनके अंदर हम लोग करेंगे। अल बिलादुरी नाम के जो व्यक्ति नवीं शताब्दी के अंदर रहे हैं, इनकी मुख्य रचना रही है फुतुहल बुल्दान के नाम से इसको हम जानते हैं। इसने भारत पर जो अरब आक्रमण जो हुआ है उस पर चर्चा की है और अरबों की चर्चा यहाँ आ रही है। नेक्स्ट जो रहे अल मसूदी, जो नौ सौ सत्तावन ईस्वी के अंदर इनका टाइम रहा है, इनकी रचना है मेहरूल जहान। ये मूल रूप से बगदाद के रहने वाले थे। इन्होंने Iraq, Bharat, Asia Minor, Africa, Sudan, China, Armenia, Tibet जैसे देशों का भ्रमण किया था और प्रतिहार पाल और दक्षिण के हमारे जो शासक राष्ट्रकूट, उन नरेशों के मध्य एक स्वाभाविक शत्रुता चल रही थी, उस शत्रुता पर इन्होंने चर्चा की है और राजनीतिक जो प्रतिस्पर्धा इनके बीच रही थी, इनके ग्रंथों से उसका वर्णन हमें मिलता है। एक बड़े ही प्रसिद्ध नेक्स्ट जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, बहुत फेमस, बहुत इंपॉर्टेंट, जिनसे ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनका नाम है अल बैरूनी। इनका पूरा नाम है अबू रेहान मोहम्मद बिन अल बैरूनी, जो कि एक हज़ार चौबीस से दस एक हज़ार इकतीस के लगभग टाइम है। इनकी बहुत ही प्रसिद्ध रचना है जिसे तहकीक हिंद यानी इसे किताबुल हिंद के नाम से जाना जाता है। अल बरूनी जो है वो महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। जब सोमनाथ पर जब आक्रमण हुआ था, महमूद गजनवी के जितने आक्रमण हैं उन आक्रमणों में सबसे प्रसिद्ध जो आक्रमण रहा है वो सोमनाथ के मंदिर का आक्रमण रहा है। <clears throat> Somnath का मंदिर गुजरात में है, जो कि अरब सागर के किनारे है, वहाँ इसने आक्रमण किया और उस समय उस टाइम में ये भारत आया था, जो कि महान ये <clears throat> गणितज्ञ और ज्योतिषविद भी था। इसने चार जातियों का उल्लेख करते हुए जो शूद्र हैं उनकी वृद्ध सूची वृद्ध सूची हमें दी थी। ब्राह्मण जो हत्या है उसको वज्र हत्या की संज्ञा देकर के एक महानतम अपराध की श्रेणी में रखा था, क्योंकि ब्राह्मणों का उच्च स्थान रहा रहा था उस समय। और इसने मृत्युदंड से ब्राह्मणों को छूट होने की बात कही है कि ब्राह्मणों को मृत्युदंड नहीं दिया जाता था लेके।
मित्रों, आज जो हमारी चर्चा, जो कंप्लीट रूप से जो डिस्कशन रहा <clears throat> इतिहास पर रहा है कि इतिहास का बेस, इतिहास की बुनियाद उस पर रहा है। मेरे जितने वीडियोज़ रहेंगे उनमें अंत अंत में हम लोग यहाँ जो बात करेंगे कि अब तक जो आपने पढ़ा उस पढ़ने के अंदर पढ़ने के अंदर अभी तक हम लोग कुछ क्वेश्चंस पर हम लोग चर्चा करेंगे जो कि अति महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे जो एग्जाम्स के अंदर पूछे जाते हैं। आपको इन प्रश्नों का उत्तर इसी वीडियो जो क्लास है उसके अंदर आपको देखना है, उसमें खोजना है, उसको आप खोजें और नेक्स्ट वीडियो क्लास जो मेरी आएगी उसके अंदर मैं इसके अंदर उत्तर बताऊंगा। लेकिन इसका अर्थ ये नहीं कि आप मेरे दूसरे वीडियो में जो आंसर है उसका वेट करें, आप खुद पहले इसको खोजें। उस पर मैं क्वेश्चंस आपको दे रहा हूँ जिनके जिसके आंसर आपको खुद को देखने हैं। जैसे पहला प्रश्न है कि सैंधव काल में कसेरो क्या था? कोई लेखक था कि कोई कोषाध्यक्ष था कि कोई शिल्पी था कि कोई व्यापारी था? दूसरा प्रश्न है कि मानव संस्कृति युगों का सही क्रम चुने। इनका आपको एक क्रम चुनना है कि मानव संस्कृति का जो विकास हुआ था वो विकास किस प्रकार से उसको रहा था। तीसरा प्रश्न है भीमबेटका जो गुफा है वो कौन से राज्य में स्थित है। चौथा प्रश्न जो हम देख रहे हैं वो यहाँ है कि राजस्थान में पशुपालन का जो प्रमाण मिलता है वो हमें कहाँ से मिला है। पांचवें प्रश्न जो इस प्रकार के प्रश्नों में कई बार विद्यार्थी बहुत कंफ्यूज हो जाता है कि वो समझ नहीं पाता क्या स्थितियां हैं। अब आपको यहाँ देख रहे हैं प्रश्न के अंदर कि आपको गलत विकल्प कौन सा है ये चुनना है। इसका अर्थ यह है कि यहाँ पर तीन विकल्प सही होंगे, एक विकल्प गलत होगा और उस गलत विकल्प को आपको चुनना है कि इसमें गलत विकल्प इसके अंदर कौन सा है, वही इसका उत्तर होगा। नेक्स्ट प्रश्न है छठा वाला, जिसका हम देखते हैं कि कुंभकारी जो है वो किस काल की घटना है। क्या प्रागैतिहासिक काल की घटना है, मध्य पाषाण काल की घटना है, नवपाषाण काल की घटना है या आदि इतिहास काल की घटना है। नेक्स्ट प्रश्न है कि राजस्थान शब्द किसकी देन है, यह आपको बताना है। और भारतीय इतिहास रचयिता प्रथम विदेशी यात्री कौन था, यह आपको यहाँ बात करना है। इतिहास संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी या महत्वपूर्ण सामग्री वो कौन सी है। और अंतिम इसका प्रश्न है अवतारवाद का प्रथम उल्लेख जो है वो कौन से ग्रंथ के अंदर है। इन प्रश्नों का उत्तर आपको इसी वीडियो को अंदर देखना है और उसका उत्तर आप स्वयं अपने देंगे और नेक्स्ट वीडियो जो मेरा आएगा उसके अंदर इसका उत्तर मैं आपको बताऊंगा। आज की वीडियो क्लास हमारी आज यहीं समाप्त होती है। हम नेक्स्ट वीडियो क्लास में आपसे रूबरू होंगे, आपसे बात करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद।